हमारे यूटूब चैनल ग्रह गोचर में आपका स्वागत है दैनिक पंचांग और राश्फल जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए साथ ही धर्म और संस्कृत से जुड़ी रोचक जानकारियों का भी आनन्द उठाइए तो चलिए सबसे पहले जानते हैं आज का पंचांग काशी पंचांग के अनुसार आदिनांग 4 मई 2020 दिन सुमवार है शक समवत 1922 विक्रम समवत 2077 आज वैशाख मास के शुक्रपक्ष की द्वाद शीति थी रात में 11 बच कर 41 मिनट तक रहेगी उसके बाद 3 योद शीति रहेगी नक्षत्र उत्तरा फालगुनी दीन में 4 बच कर 13 मिनट तक रहेगा उसके बाद हस्त नक्षत्र रहेगा पांच बच कर 29 मिनट पर जबकि शुरियास्त 6 बच कर 31 मिनट पर होगा आज वैश्टमों के लिए मुहिनी एक आदशी है आज रुकमिनी द्वादशी है वैशाक महीने के शुक्लिपक्ष की द्वादशी को रुकमिनी द्वादशी मनाई जाती है शास्त्रों के मुताबिक रुक्मिनी को लक्ष्मी जी का अवतार माना गया है श्रीकृष्ण ने रुक्मिनी का हरण कर उनसे विवा किया था और जिस मंदिर में उनका विवा हुआ वह आज भी उसी जगह मौजूद है वह अवंतिका देवी मंद्री के नाम से जाना जाता है जो उत्तर प्रदेश के बुलंद शहर के पास जहां गिरा अबाद से करीब 15 किलो मिटर दूर गंगा नदी के तटपर है महाभारत की कथा के अनुसार रुक्मिनी के बड़े भाई रुक्मी ने रुक्मिनी का विवाह शिशुपाल से तैक कर दिया था रुक्मी और शिश्पाल दोनों ही श्रिकिष्ण से शत्रुता रखते थे लेकिन रुक्मिनी को श्रिकिष्ण से ही विवाह करना था उन्होंने ये बात अवंतिका देवी के मंदिर के पुजारी के माधम से श्रिकिष्ण तक पहुचाई जिसके बाद श्रिकिष्ण ने रु आया जाने लगा आज सुमवार है और सुमवार के दिन पूरत दिशा की यात्रा नहीं करनी चाहिए सुमवार को घर से निखलने से पहले दरपन में अपना चेहरा देखना चाहिए तो ये दाज का पंचांग अपना राश्पल जानने के लिए देखते रहे हमारा यूटूब चैनल ग्रह गोचर